Hey guys, welcome to my channel ABROCKZZ Team's club friendly league का सेकंड मैच होगा गैलेटसरे वर्सेस लाजियो के बीच दो घंटे पैंतालीस मिनट के बाद। तो बात करें, मेरा TELEGRAM CHANNEL लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में, जाओ फटाफट नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पर करो क्लिक एंड ज्वाइन हो जाओ। गाइस हम इस वीडियो के अंदर किसी भी तरह की चीज़ को प्रोत्साहित नहीं कर रहे, वीडियो बहुत ही ज़्यादा सेफ और नॉलेजेबल है। बढ़ते हैं आगे, बात करें इस मैच की। आपको पता है कि GAL ये सीज़न क्लब फ्रेंडली लीग के अंदर तीन मैच खेल खेल चुकी है, जिसमें से एक मैच जीती है। और लाजियो टीम ये वाले सीज़न मतलब अभी दिसंबर में अभी एक भी मैच क्लब फ्रेंडली लीग के अंदर नहीं खेला, सी एफ लीग के अंदर अभी एक भी मैच नहीं खेला। तो पता चलेगा कि आज क्या स्क्वाड आता है, क्योंकि अभी मेरा हो सकता है कि मेरी टीम में से काफ़ी प्लेयर्स ना भी खेलें, क्योंकि मैं लाजियो के लेकर लेके थोड़ा सीरियस हूँ, क्योंकि लाजियो का स्क्वाड बहुत अलग सा आएगा आज। तो सबसे पहले बात करें ईमो मोबाइल की। ईमो मोबाइल इनका मेन प्लेयर है। अगर ईमो मोबाइल नहीं भी खेलता तो इसका मतलब समझ जाना कि रेस्ट दे रखा है, क्योंकि ईमो मोबाइल को शायद ना भी खिलाएँ, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि मैंने ले लिया तो खेलेगा ही खेलेगा। एंड गोमिस की बात करें, घी बी गोमिस से ज़्यादा इफेक्टिव इस सीज़न रहा है वाई डेमिर, बट मैं इतना बड़ा रिस्क नहीं लूँगा आज के मैच में। डेमिर इस सीज़न तीन गोल कर चुका है सी एफ लीग के अंदर, जो कि बहुत ज़्यादा है। बट मैं क्या करूँ, मेरे ना हिम्मत नहीं हो रही वाई डेमिर को लेने की, क्योंकि वाई डेमिर को लेना एक इट्स नॉट अ मतलब सीरियस बात है यार। अगर मैं डेमिर को लेता हूँ वो भी गोमिस को छोड़ के, और भगवान ना करे भाई अगर पेनल्टी वेनल्टी सच्ची आ गई और इन्होंने गोमिस को दे दी, मेरी तो बैंड बच जाएगी, इसलिए मैं नहीं करना चाहता। एंड एंडरसन की आगे से बात करें, यहाँ पर फिलिप एंडरसन, फिलिप एंडरसन हो गया। जैक गैनी इस सीज़न काफ़ी टॉप मैच खेल रहा है भाई। अगर मैं इसको ना गिन के सीरी ए लीग की भी बात करूँ तो उसके अंदर भी जैक गैनी का जवाब नहीं है। ईमो मोबाइल जैसा गेम प्ले दे रहा है हमें, हालांकि कंपैरिजन बनता नहीं था लेकिन फिर भी करना पड़ गया, क्योंकि भाई जिसकी जगह पर इसको ये खिला रहे थे पूरा उस उम्मीदों में खरा उतरा है। आगे से अगर बात करें, यहाँ पर है नेक्स्ट प्लेयर कारीम, कारीम एक्टर ओगलू, जो कि एक लास्ट मैच के अंदर बहुत नॉर्मल खेला था, तीन इंस्क्रिप्शन एंड दो टैकल्स किए थे, बहुत ही ज़्यादा एवरेज गेम था। एंड पेड्रो की बात करें, यहाँ पर लेंगे पेड्रो को। Pedro is also an average player, so Pedro को लेने का वैसे रीज़न ये है कि स्ट्राइकिंग भी जानता है। एस मिलिनकोविक तो अपना फीफा खेलने गया हुआ था, तो मुझे नहीं पता कि अब तक इसकी वापसी हुई है कि नहीं, क्योंकि वर्ल्ड कप खेल रहे थे ये लोग, तो अभी कुछ कह नहीं सकते, ठीक है। तो अभी मिलिनकोविक सेविक को एक जगह साइड पे रख लेते हैं। आगे से अगर बात करें अल्बर्टो की, तो अल्बर्टो को अगर मैं ले रहा हूँ तो समझ जाना मैं मिलिनकोविक की जगह ले रहा हूँ, क्योंकि अगर मिलिनकोविक खेलता है तो मैं लूँगा मिलिनकोविक को, अगर मिलिनकोविक नहीं खेलता तो हो सकता है मैं अल्बर्टो के साथ ही रहूँ। एंड यिलमाज की बात करें, यिलमाज जो मेरी मजबूरी है लेना, क्योंकि यिलमाज की जगह आप डिफेंडर लेते हो तो वो बहुत रिस्की है, क्योंकि अगर अगर इनकी पूरी टीम सब्स्टिट्यूट हो गई तो डिफेंडर तो लेना समझो बकवास हरकत है। आगे से अगर बात करें तो यहाँ पर रमगनोली, रमगनोली के साथ साथ इनका एक प्लेयर था टी हर्नांडिस, एक्चुअली शायद उसने टीम चेंज की है, मुझे याद नहीं आ रहा, और वो जो प्लेयर है वो खेल रहा था अपना फीफा में, तो वो तो खेलेगा नहीं, ये तो मैं इस बात से मैं कंफर्म हूँ। So Theo Hernandez was not playing. And आगे से अगर बात करें मरुशिक की, यहाँ पहले एड, एडम मरुशिक, एडम मरुशिक के साथ साथ हाइसेज हो गया, तो ये इनके मानता हूँ बहुत छोटे प्लेयर्स हैं, लेकिन इनको बड़ा बनना है, ऐसी बात नहीं है, अगर ये जितना खेलेंगे उतना, तो इसलिए भाई मैं इनको बार बार ट्राई करता हूँ। एंड आगे से अगर बात करें तो यहाँ पर है कोकुक, तो कोकुक को लेंगे। ओकन, ओकन कोकुक is a normal player, दिसंबर में भी अच्छा प्रदर्शन दे सकता है। बाकी मुस्लेरा ज़्यादा अच्छा है, but he was not playing. आगे से अगर बात करें कैप्टन की, कैप्टन है ईमो मोबाइल, वाइस कैप्टन है एफ एंडरसन। ये रही मेरी टीम। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, बाय।